नमस्ते। तो ये है चैप्टर वन का पार्ट टू वीडियो और इस वीडियो में हम आगे जो computer का थोड़ा सा रिवाइज कर लेते पिछला वीडियो को जो हमने पढ़ा था। हमने जाना था computer क्या होता है, computer क्या है, और उसके बाद जाना था computer के पार्ट्स क्या होते हैं। जैसे हमारे शरीर के पार्ट्स होते हैं, दिमाग होता है हमारे पास, हाथ होता है, किडनी, लीवर होता है, उस प्रकार से computer का भी दिमाग होता है जिसे हम सीपीयू कहते हैं। साथ ही उसके बाद हम जाने थे computer की मेमोरी क्या होती है। जैसे हमारे मेमोरी में यादाश्त होते हैं, इसी प्रकार से computer में भी मेमोरी होती है। तो उसमें हमने जाना था प्राइमरी मेमोरी, प्राथमिक मेमोरी, सेकेंडरी मेमोरी क्या होता है, रैम को जाना था, केस को जाना था, केस क्या होता है। उसके बाद हमने hard drive, H H D, S S D, pen drive, ये सब कैसे काम करता है, होता क्या है, ये हमने जाना था। आज हम जानेंगे computer के इनपुट डिवाइसेस। computer का इनपुट device क्या होता है। ये बात आपने बहुत सुना होगा, अगर आप क्वेश्चन प्रैक्टिस करते होंगे तो आप बहुत बार कंफ्यूज हो जाते होंगे जो निम्न में से कौन computer के इनपुट device है, कौन output device है। तो आज ये मिथ, ये आज जो आपके मन में जो कंफ्यूजन है उसको अब मैं ख़त्म कर दूंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, इनपुट device होता क्या है। अब देखिए, पहले मैं बता दूं इनपुट device किसे कहते हैं। वर्ड को समझते हैं। इनपुट, कोई भी चीज़ हम computer को जब बता रहे हैं, यूजर, यूज़र का मतलब मैंने बता दिया, मैं जो computer यूज़ कर रहा है उसको यूज़र बोलते हैं। अगर मैं किस computer को कोई आदेश दे रहा हूँ या कोई भी चीज़ computer को दे रहा हूँ तो वो हो जाएगा इनपुट, और computer कोई चीज़ हमें दिखा रहा है वो हो जाता है आउटपुट। जैसे अब बहुत सारे इनपुट device का यहाँ पे फोटो दिख रहा होगा आपको, एग्जाम्पल के तौर पे टच स्क्रीन। टच स्क्रीन में हम क्या करते हैं, टच करके computer को आदेश देते हैं। जैसे किसी ऐप पे डबल क्लिक करके खोले तो हमने टच किया, computer को इनपुट दिया, इसलिए ये इनपुट device है। कैमरा, जैसे हमने computer के कैमरा को हमने अटैच किया और कैमरा से हमारा फोटो गया, राइट, फोटो computer के पास हमारा गया, तो ये कैमरा भी इनपुट device हो गया। स्कैनर, स्कैनर कैसे इनपुट device है? स्कैनर क्या होता है वो मैं बता दूं आपको। जैसे कोई भी फाइल है उसको हम कॉप मतलब टू कॉपी स्कैन करके और पीडीएफ बनाते हैं ना, उसी को स्कैनर बोलते हैं। ऐसा स्कैनर दिखता है। तो स्कैनर, स्कैनर में हम क्या कर रहे हैं, कम किसी फाइल का फोटो खींच के computer को दे रहे हैं, तो ये भी इनपुट device है। तो computer को जब हम कोई चीज़ अपने तरफ से दे रहे हैं, उसको बता रहे हैं जो ऐसा करो या ऐसा लो, तो वो इनपुट device है। जैसे माइक्रोफोन, माइक, ये भी इनपुट device है।
जॉयस्टिक, जॉयस्टिक ये गेम खेलने का डिवाइस होता है, बच्चे लोग खेलते हैं गेम इससे, सियाने भी खेलते हैं। तो जॉयस्टिक ये भी Input device है। ट्रैक बॉल ये माउस होता था पहले के समय में, ये भी Input device है। कीबोर्ड, कीबोर्ड में हम क्या करते हैं, computer को इंटर करते हैं, जैसे ए इंटर किए तो computer को बताए हम ए इंटर कर रहे हैं, बी इंटर किए तो हम बताए बी इंटर कर रहे हैं, तो ये भी Input device है। माउस, माउस से हम कर्सर को घुमा रहे हैं, जैसे मैं अभी घुमा रहा हूँ, तो ये भी Input device है। तो सम, बस समझना ये है कि उस डिवाइस का काम क्या है, काम कैसे करता है, और उसी प्रकार आपको समझ में आ जाएगा ये Input device है या Output device. ट्रैक बॉल मैंने यहाँ पे लिख दिया है, ये माउस के तरह ही होता था और माउस जैसा ही इसका काम था ट्रैक बॉल। माउस तो आप जानते होंगे, माउस में तीन बटन होते हैं। माउस के बारे में मैं थोड़ा सा बता दूं, माउस के तीन बटन होते हैं, एक लेफ्ट क्लिक होता है, राइट क्लिक होता है और एक बीच वाला बटन होता है। बीच वाले बटन का काम रहता है, ऐसा गोल बटन रहता है, इसका काम रहता है ऊपर और नीचे करना, और इसका काम रहता है सेलेक्ट करना, डिसलेक्ट करना। ये माउस का काम रहता है। दो तीन बटन होते हैं माउस में, ठीक है। Input device मेरे हिसाब से आप समझ गए होंगे। अब हम अपना ट्रिक पे आते हैं, इंसान से जोड़ते हैं computer को। इंसान में Input device क्या क्या है, इंसान का Input device क्या है, जैसे आँख, आँख से हम कोई चीज़ को देखते हैं और उस चीज़ों को हम आँख से क्या करते हैं, दिमाग को संदेश देते हैं जो ये चीज़ ऐसा दिख रहा है। तो आँख क्या है, Input device है। तो computer का आँख क्या हुआ, कैमरा, ये Input device हो गया। अब हम कोई भी चीज़ सुनते हैं तो सुनते हैं तो क्या कर रहे हैं, हम चीज़ों को ग्रहण कर रहे हैं, मतलब इनपुट ले रहे हैं। तो computer, ए, इंसान का कान एक Input device हुआ, तो computer का कान क्या हुआ, माइक्रोफोन, ये एक Input device हुआ। समझ रहे हो चीज़ों को। मैं अब हाथ की बात करता हूँ, इंसान का हाथ क्या है, एक Input device है कि Output device है। जब हम चीज़ों को सेलेक्ट करते हैं, चीज़ों को पकड़ते हैं किसी चीज़ को, तो वो एक टाइम से Input device का काम करता है और कभी-कभी ये Output device का भी काम करता है। लेकिन computer का माउस, ये जो माउस है, ये हाथ के तरह काम करता है, तो ये एक Input device है। अब इंसान के शरीर में Output device क्या है, ये मुझे बताइए कोई, अपने दिमाग में सोचो, इंसान के शरीर में Output device क्या है। इंसान का मुंह, जिससे हम बोलते हैं, कोई भी चीज़ अपने जरिए हम किसी को दिखाते हैं, ये इंसान का आउटपुट है। तो computer का Output device को क्या होगा, स्पीकर। जैसे इंसान का मुंह होता है वैसे ही computer का स्पीकर होता है। ये क्या होगा, Output device. आउटपुट मतलब बाहर दे रहा है चीज़ों को। तो मेरे हिसाब से Input device और Output device आप अपने बॉडी से कंपेयर करेंगे चीज़ों को तो समझ जाएंगे। कुछ चीज़ें हैं जो टेक्निकल होंगी वो मैं समझा दूंगा।
तो चलिए आगे हम जानते हैं output device. अभी हमने आउटपुट का मतलब समझ लिया था। अब देखो computer मॉनिटर में क्या करता है, चीज़ों को दिखाता है। इंसान तो कोई चीज़ दिखा नहीं सकता, उसके ब्रेन में बहुत कुछ होगा लेकिन उसको दिखा नहीं सकता। तो इंसान के पास ऐसा डिवाइस नहीं है जो चीज़ों को दिखा सके, लेकिन computer के पास है, फोटो दिखा सके। एक मूवी आया था रोबोट में, एक चिट्टी नाम का रोबोट था ना, वो क्या करता था, अपने आँख से चीज़ों को प्रोजेक्टर से दिखा देता था। उसके पास वो output device था, इंसान के पास नहीं रहता, लेकिन computer का output device है, क्योंकि मॉनिटर से वो हमें वो चीज़ें दिखाता है जो वो दिखाना चाह रहा है। प्रिंटर, कभी computer के पास मतलब चीज़ों को प्रिंट करके भी वो चीज़ें दिखा देता है, मतलब computer प्रिंट के ज़रिए हमें वो चीज़ें वापस देता है। साथ ही स्पीकर, जैसे इंसान बोल के बातों को बताता है, आउटपुट करता है, computer स्पीकर के ज़रिए बताता है। प्रोजेक्टर, जैसे अभी मैंने एग्जांपल लिया, प्रोजेक्टर का काम क्या है, जैसे ये रोबोट फिल्म का चिट्टी का काम था जो अपने आँख के ज़रिए प्रोजेक्टर से वो चीज़ दिखा देता है, वैसे ही प्रोजेक्टर काम करता है computer में। हेडफोन सेम है स्पीकर जैसा। ये सारे output device है। ऐसे ही कुछ और भी डिवाइस है, यही इतना ही डिवाइस नहीं है Input device, और, और भी होंगे, लेकिन बस हमें समझना है चीज़ों जो ये चीज़ दे रहा है, मतलब computer से इंसान को मिल रहा है या इंसान से computer के तरफ जा रहा है। अगर इंसान से computer के तरफ जा रहा है, इंसान से computer के तरफ जा रहा है तो वो Input device, और computer से इंसान के तरफ आ रहा है वो output device. ये उम्मीद है Input device और output device में आपको अंतर अच्छे से स्पष्ट हो गया होगा। अब आगे देखते हैं network interface card. Network interface card होता क्या है, शॉर्ट में हम समझते हैं, टेक्निकल डेफिनेशन तो यहाँ पे है लेकिन शॉर्ट में समझते हैं। जैसे computer में हमें इंटरनेट चलाना है, जैसे मोबाइल में भी इंटरनेट चलाना होता है, तो बिना डेटा ऑन किए, जो ऐसा डेटा का सिंबल रहता है उसे ऑन किए हम computer नेट नहीं चला सकते, इंटरनेट एक्सेस नहीं कर सकते। उसी प्रकार computer में अगर नेटवर्क इंटरफेस कार्ड नहीं रहेगा, ऐसा रहता है नेटवर्क इंटरफेस कार्ड, तो हम इंटरनेट नहीं चला सकते। तो यही होता है नेटवर्क इंटरफेस कार्ड। अब ये computer में काम कैसे करता है, दो तरीके से काम करता है। एक होता है वाईफाई हॉटस्पॉट के जरिए, वाईफाई कनेक्ट करके, जैसे मोबाइल में भी काम करता है। computer में एक वायर के जरिए भी, जैसे यहाँ पे वायर दिख रहा है ना आपको, लैन बोलते हैं इसको, लैन वायर रहता है, इसका फुल फॉर्म मैं बताऊंगा आपको। तो लैन वायर के जरिए, तो computer में इंटरनेट वायर के जरिए भी चलता है और इसके जरिए भी चलता है, वाईफाई के जरिए। लेकिन मोबाइल में हम सिर्फ वाईफाई के जरिए चलाते हैं, लैन के जरिए नहीं चलाते। तो नेटवर्क इंटरफेस कार्ड क्या होता है, उसका काम क्या है, वो हमने समझ लिया। अगला कंपोनेंट क्या है computer का, अब हम समझते हैं डिफरेंस हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत लोग कंफ्यूज रहते हैं ये computer का हार्डवेयर क्या होता है, सॉफ्टवेयर क्या होता है। अब देखो सिंपल सी चीज़ है, जो चीज़ जैसे आपने डेफिनेशन बहुत किताबों में पढ़ा होगा, जिसे हम छू नहीं सकते वो सॉफ्टवेयर, और जो चीज़ हम छू सकते हैं वो हार्डवेयर। बात भी सही है। अब कैसे, हमारा एक ही है जो इंसान से हम कंपेयर करेंगे। इंसान का ये शरीर है, ठीक, शरीर का हाथ, पैर, मुंह, ये सारा है, ये सब चीज़ हार्डवेयर है। तो computer का जो अभी हमने पढ़ा, अभी ऊपर हमने पढ़ा ना input device, output device, memory, ये सारी चीज़ें पढ़ा, ये सब computer का क्या होगा, हार्डवेयर, क्योंकि वो computer के हाथ, पैर, मुंह, आंख, नाक है। भाई सॉफ्टवेयर क्या है, सॉफ्टवेयर क्या है ना, ये समझना। जैसे computer, इंसान के अंदर आत्मा होता है, आत्मा समझते हैं ना, प्राण। जब तक प्राण है इंसान जिंदा है, प्राण खत्म इंसान खत्म। तो ये जो आत्मा प्राण है ना, यही सॉफ्टवेयर। तो हमारा जो शरीर है वो हार्डवेयर है और जो हमारा आत्मा है वो सॉफ्टवेयर है। इसी प्रकार computer आपके पास हो, नया भी हो और उसमें सॉफ्टवेयर नहीं डाला हो तो वो एक मरा रहता है, उसमें से कुछ नहीं होता, कोई काम नहीं होता। इसी प्रकार जैसे इंसान एकदम जवान भी हो और उसके अंदर से आत्मा निकल जाए तो वो कोई काम का नहीं रहता। इसी प्रकार computer भी अगर नया भी हो और उसमें सॉफ्टवेयर नहीं डला है तो वो कोई काम का नहीं रह जाता। समझ रहे हो? तो हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर का कॉन्सेप्ट मुझे लगता है जहाँ तक आप समझ गए होंगे क्या होता है हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर। अब इसके टेक्निकल टर्म को समझते हैं, क्योंकि एग्जाम में तो टेक्निकल वर्ड आएगा, ऐसे तो नहीं आएगा। अब देखिए हार्डवेयर में क्या-क्या होता है, मैं थोड़ा सा इसको क्लियर कर देता हूँ ताकि आपको और अच्छे से दिखे, ठीक है। अब देखो अभी हमने ऊपर पढ़ा है, हार्डवेयर में पढ़ा है क्या, सीपीयू पढ़ा है, सीपीयू अच्छे से समझ गए ना सब, प्राइमरी मेमोरी पढ़ा है, सेकेंडरी मेमोरी पढ़ा है, Input device पढ़ा है, Output device. ये सारे computer के हार्डवेयर है। जैसे इंसान के हाथ, पैर, आंख, नाक, मुंह होते हैं, वैसे ही computer के ये सारी चीज़ें हैं। Computer का मुंह कौन सा होता है, स्पीकर, ये चीज़ें याद रखना। Computer का आंख क्या होता है, कैमरा। ऐसे ही याद रखना है, चीज़ आप भूल ही नहीं सकते, ऐसे ही याद ही करना है या समझना है। अब सॉफ्टवेयर क्या होता है, अब जैसे इंसान में तो एक ही सॉफ्टवेयर है, प्राण। इंसान में एक ही सॉफ्टवेयर है ना, प्राण। प्राण गया, आत्मा गई, बात खत्म। लेकिन computer में दो टाइप के आत्मा है, सॉफ्टवेयर। एक बोलते हैं सिस्टम सॉफ्टवेयर, एक होता है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। इसीलिए computer इंसान से भी बेहतर हो जाता है, क्योंकि उसमें दो है, हमारे में एक ही है। अब सिस्टम सॉफ्टवेयर क्या होता है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर क्या होता है, उसको हम अच्छे से समझ। अब सॉफ्टवेयर में सिस्टम सॉफ्टवेयर को जानते हैं। सिस्टम सॉफ्टवेयर क्या होता है, जैसे computer आपने खरीदा या आपके पास जो computer है, और मोबाइल भी हम एग्जांपल लेते हैं क्योंकि मोबाइल से बहुत लोग फैमिलियर रहते हैं। अब computer के अंदर बोलते हैं आपके पास कौन है, विंडोज़ है, विंडोज़ है। मोबाइल में क्या है, एंड्रॉयड है, एंड्रॉयड है, या किसी के पास आईफोन है तो आईओएस है, ऐसे हम जानते हैं ना। यही होता है ऑपरेटिंग सिस्टम, जो computer के आंख नाक मुंह हाथ को चलाने का आदेश जारी करता है ना, ये होता है इसमें ऑपरेटिंग सिस्टम जो होता है वही होता है computer का सिस्टम सॉफ्टवेयर। वो computer में इंस्टॉल होना ही चाहिए, नहीं तो ये डब्बा हो जाएगा, डब्बा के सिवा कुछ और नहीं रहेगा। हाँ, सिस्टम सॉफ्टवेयर में क्या-क्या आते हैं, जैसे ऑपरेटिंग सिस्टम ओएस, जैसे विंडो हो गया, ऑपरेटिंग सिस्टम है, विंडो एक ऑपरेटिंग सिस्टम है। मोबाइल में एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम है, एप्पल के फ़ोन में आईओएस होता है, ऑपरेटिंग सिस्टम है। भारत भी एक ला रहा है अपना, भारत ओएस करके, भारत ऑपरेटिंग सिस्टम। तो ये ऑपरेटिंग सिस्टम का काम क्या है, आँख नाक मुंह जो computer का है या मोबाइल का है उसको एक्टिवेट करके रखना। अब एक वर्ड बहुत आता है computer में, device ड्राइवर। अब ड्राइवर क्या होता है, एक तो ड्राइवर आप जानते होंगे जो गाड़ी को चलाता है उसको ड्राइवर बोलते हैं, गाड़ी को। उसी प्रकार है सेम, जो मान लो हम कैमरा computer में लगाए, ये कैमरा हमने computer में लगा दिया। अब ये कैमरा तब क्या है, एक जिंदा मरा हुआ बॉडी है। जब तक इस कैमरा में आत्मा नहीं आएगा तब तक ये कोई काम नहीं करने वाला। उसी प्रकार ये जो device ड्राइवर है ये कैमरा के अंदर का आत्मा का काम। तो computer का जो हर एक पार्ट है, हर एक पार्ट को चलाने के लिए एक स्पेशल ड्राइवर होता है। तो कभी-कभी आप देखते होंगे आपके computer का कोई ड्राइवर उड़ गया, जैसे आपका computer ठीक है, आप में वाईफाई का सिंबल ही नहीं आ रहा, वाईफाई चल ही नहीं रहा, कभी-कभी किसी के साथ हुआ होगा या होता है, जिनके पास है उनसे पूछिएगा। तो ये क्यों होता है, आपके पास सिस्टम तो नया है, आपने बनवा रखा है, उसमें कोई ख़राब नहीं है, टूटा फूटा कुछ भी नहीं है, लेकिन उसका ड्राइवर जो है वो उड़ गया है या ख़राब हो गया है, मतलब करप्ट हो गया है। तो यही होता है ड्राइवर। तो अगर आप ड्राइवर फिर से डाल देते हैं तो चलने लगता है। तो ये सिस्टम सॉफ्टवेयर्स होते हैं, operating system, drivers, language translator. Language translator क्या होता है, जो computer है सिर्फ जीरो और वन में समझता है, बाइनरी नंबर में समझता है, जीरो और वन, कोई भी चीज़ दो वो जीरो वन में कोड करके समझता है, लेकिन हम तो उसको ए बी सी डी में देते हैं। तो इसको ट्रांसलेट करने के लिए एक ट्रांसलेटर लैंग्वेज लगा रहता है computer, ये टेक्निकल है। तो ये सारे सिस्टम सॉफ्टवेयर। तो मुझे उम्मीद है आप सिस्टम सॉफ्टवेयर को समझ गए होंगे। अब एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर क्या है, इससे डिफरेंस क्या है। अब यही computer का बेनिफिट है, ये अपने आँख, नाक, मुंह, कान को तो चलाने का सिस्टम आत्मा लेकर आता ही है, साथ ही समय के साथ ये अपडेट होता रहता है और नई नई चीज़ों को भी लाता रहता है। जैसे एक computer है जिसमें हम माइक्रोसॉफ्ट वर्ड हमने डाल दिया, तो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड एक एप्लीकेशन है। क्रोम डाल दिया, क्रोम, गूगल क्रोम हमने डाल दिया, तो ये एक एप्लीकेशन है। क्रोम नहीं भी रहेगा तब भी computer चलेगा, सिर्फ क्रोम नहीं चलेगा क्योंकि क्रोम नहीं है। लेकिन इंसान में आत्मा नहीं रहे तो बस बात खत्म। तो यही चीज़ है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर इंस्टॉल होते हैं, अनइंस्टॉल होते हैं। अब मोबाइल से मैं कंपेयर करके आपको दिखाता हूँ। आपका मोबाइल आता है, खरीदते हो नया, जीमेल डाले, लॉगिन करे, मोबाइल खुल जाता है, उसमें कोई ऐप नहीं रहता, मतलब कुछ ऐप जो कंपनी दिया रहता है वही रहता है, बाकी व्हाट्सएप जो भी आप यूज़ करते हैं उसको इंस्टॉल करना होता है। तो जो ऐप आप इंस्टॉल कर रहे हैं बाद में, वो हम बोलते हैं एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। और जो पहले से उसमें इंस्टॉल होके आया है, मतलब जो कम इस मोबाइल का या computer का पार्ट है, इसको अगर हटा दिए तो ये चलेगा ही नहीं, वो होता है सिस्टम। तो सॉफ्टवेयर में दो प्रकार आप समझ गए होंगे, समझ गए होंगे ना, जो सॉफ्टवेयर में क्या होता है, सिस्टम सॉफ्टवेयर और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। अब हम ये समझते हैं, एक चीज़ अब मैं क्लियर कर देता हूँ, एक हार्डवेयर हो गया और एक सॉफ्टवेयर। तो जो इंजीनियर होते हैं, ये हार्डवेयर इंजीनियर भी कोई होगा और सॉफ्टवेयर इंजीनियर भी। तो जो सॉफ्टवेयर इंजीनियर है इन सब चीज़ों पे काम करता है, ऑपरेटिंग सिस्टम पे, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर पे, यूटिलिटी सॉफ्टवेयर पे। और जो हार्डवेयर इंजीनियर होता है वो रैम को बनाने में, रैम को वेल्डिंग करने में, सोल्डरिंग करने में, तो जो मैकेनिक होता है मेनली वो ये सब काम करता है। लेकिन जो इंजीनियर होता है ये ये सब सिस्टम के कोड्स लिखता है, कोडिंग करता है। तो अगला हमारा टॉपिक है कंप्यूटिंग, डेटा और इंफॉर्मेशन। तो हम समझते हैं कंप्यूटिंग क्या होता है, डेटा क्या होता है, इंफॉर्मेशन क्या होता है। तो कंप्यूटिंग को हम सीधा सा समझते हैं, computer जो अपने दिमाग में सोचता है, समझता है, उसके बाद जो आपको उत्तर देता है उसको बोलते हैं कंप्यूटिंग। अब एक एग्जाम्पल के साथ समझते हैं हम इस चीज़ को। जैसे आप, आप किसी चीज़ को छूते हो, सपोज कोई आग जल रहा है और ये चीज़ आप आग को छूते हो, तो क्या होता है, आपके हाथ को ये फील होता है हीट, और ये आपके दिमाग को इन्फॉर्मेशन जाता है जी ये हाथ यहाँ से हटा लो, तो आप हाथ को हटा लेते हैं। मतलब आपका दिमाग उस टाइम काम करता है और हाथ को कमांड देता है तो हाथ हट जाती है, राइट। उसी प्रकार से computer को जब हम कोई कमांड देते हैं, जैसे computer को हमने बोला टू प्लस टू जोड़ो, तो computer ये सोचता है जो यूजर क्या चाह रहा है, दो और दो जोड़ना चाह रहा है, वो जोड़ के चीज़ों को समझता है, फिर आपको फोर आंसर देता है। तो इसी को कंप्यूटिंग बोलते हैं। छोटा सा एग्जाम्पल के साथ हमने ये समझा कंप्यूटिंग होता क्या है। इसी प्रकार से जितने सारे काम होते हैं, computer जो सोचता है वो कंप्यूटिंग है। और ये computer किसके ज़रिए सोचता है? ये सीपीयू के ज़रिए सोचता है। जो computer का दिमाग है सीपीयू। अभी हमने जाना था पीछे सीपीयू को। अब डेटा क्या होता है, इंफॉर्मेशन क्या होता है, ये दो वर्ड आपने कहीं ना कहीं सुना होगा, जो डेटा और इंफॉर्मेशन, इसमें अंतर क्या है वो समझते हैं। कोई भी जानकारी, जैसे एक आदमी है, उसका नाम क्या है, एज क्या है, ईमेल आईडी क्या है, मोबाइल नंबर क्या है, ये जानकारी हो गई, राइट। अब ये जानकारी कहीं से कहीं इंफॉर्मेशन कहीं संचित रहता है, मतलब कहीं जाके सेव करके रखना है, आप अपने मोबाइल में रख सकते हो, लैपटॉप में रख सकते हो, या किसी भी चीज़ में, या इंटरनेट पे है, तो इसे हम बोलते हैं डेटा। जो जानकारी होती है उसको हम बोलते हैं डेटा। अब इस डेटा में से इंफॉर्मेशन निकलता है, डेटा से ही निकलता है इंफॉर्मेशन। वो कैसे? जैसे ऐसा ही डिटेल जिसमें नाम, एज, ईमेल और फ़ोन नंबर आपके पास 500 है, पाँच पाँच सौ लोगों या पाँच हज़ार लोगों का इंफॉर्मेशन है। अब मैंने बोला 24 साल के एज वाले कितने लोग हैं, तो आप अगर आप एक लिस्ट बनाओगे जिसमें 24 साल के एज के लोगों का सिर्फ बनाओगे, मतलब आपने एक फ़िल्टर लगा दिया 24 साल, एक फ़िल्टर इन द सेंस आपने एक इंफॉर्मेशन का वो लगाया, पैरामीटर लगाया, मानक लगाया जो 24 साल वाले लोगों का नाम कितने हैं इसमें। तो अब मैं जो लिस्ट बनाऊंगा सिर्फ 24 साल वाले का बनाऊंगा, तो ये कहलाएगा इंफॉर्मेशन। अगर शॉर्टकट में हम समझे, डेटा एक संगठित रूप है जिसमें सब कुछ आता है जानकारी, और उसी जानकारी में से जो काम की जानकारी हमें है उसे अलग करते हैं तो उसे कहते हैं इंफॉर्मेशन। तो आई होप आपको ये चीज़ें समझ में आ गई होगी। आगे हम जानते हैं एप्लीकेशन ऑफ आईटी। आईटी मतलब इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी। अभी का जो समय है पूरा इंफॉर्मेशन का वर्ल्ड है, राइट। अभी का जो टाइम है, एरा है, इंफॉर्मेशन का वर्ल्ड है, तो उसका यूज अभी हो कहाँ रहा है वो चीज़ें हम समझते हैं। अब इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की यूज़ कहाँ कहाँ हो रही है सो हम समझते हैं एजुकेशन में। अब एजुकेशन में कैसे हो रहा है, अभी आप ये वीडियो लेक्चर देख रहे हो, आईटी के बदौलत ही देख रहे हो, इंटरनेट के बदौलत ही देख रहे हो, ये सारे चीज़ें जो इंटरनेट के बदौलत हो रहा है वो सारे है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, समझ रहे हो। तो एजुकेशन में बहुत हेल्प हो रहा है क्योंकि चीज़ें लोग ऑनलाइन पढ़ रहे हैं, ऑनलाइन एप्लीकेशन भर रहे हैं, ऑनलाइन एडमिशन करा रहे हैं, तो ये सारी चीज़ें अब ऑनलाइन हो गई, तो एजुकेशन में हेल्प करता है। दूसरा गवर्नमेंट सर्विसेज। अब ये गवर्नमेंट सर्विसेज में कैसे हेल्प करता है, जैसे आपको OBC certificate, ST certificate, SC certificate या इनकम, ईडब्ल्यूएस, ये सारे सर्टिफिकेट बनाने होते हैं। यहाँ तक कि अब आपको एफआईआर कराना हो, पुलिस स्टेशन में अगर कुछ चोरी हो गया हो या कोई घटना हो गई हो आपके साथ, तो अगर आपको एफआईआर कराना है तो वो सारी चीज़ें गवर्नमेंट अब धीरे धीरे ऑनलाइन ला रही है। साथ में आपको ड्राइविंग लाइसेंस अप्लाई करना हो, मेडिकल हेल्थ चेक कराना हो, पर्ची कटाना हो डॉक्टर से देखने के लिए, सारी चीज़ें ऑनलाइन हो रहा है। तो जो सेवा गवर्नमेंट दे रही है ऑनलाइन, उसको हम बोलते हैं गवर्नमेंट सर्विसेज। तो देख रहे हो एप्लीकेशन ऑफ आईटी में क्या क्या इंक्लूड हो रहा है, education और गवर्नमेंट सर्विसेज। अब साइबर सिक्योरिटी क्या होता है? आईटी में साइबर सिक्योरिटी ये होता है, जैसे ये हमारा कोर्स है, इसमें डिजिटल लिटरेसी को हम लोग प्रमोट कर रहे हैं, डिजिटल साक्षरता को प्रमोट कर रहे हैं, तो इसी के अंदर आता है साइबर सिक्योरिटी। जैसे आपको बार बार कॉल आता होगा जो आपको पचास लाख की लॉटरी लग गई है ना, या इस टाइप से आपको फ्रॉड करने का आपका ओटीपी मांगता हो, या आपके मोबाइल का कुछ पासवर्ड कोई जानकार है पासवर्ड ले लिया है और उससे आपके मोबाइल में से चीज़ों को इधर उधर कर रहा है, आपके फ़ोटोज़ का यूज़ कर रहा है, आपके मोबाइल के कॉन्टैक्ट नंबर का यूज़ कर रहा है। ये सब साइबर सिक्योरिटी के पहलू हैं जिसमें फ्रॉड को रोका जाता है, जो कोई आदमी आपके साथ धोखा ना कर सके। तो ये चीज़ें भी हम जब आईटी का यूज़ पढ़ेंगे, इसको हम जानेंगे, इस कोर्स के ज़रिए भी सीखेंगे, तो हम इन सब चीज़ों से बच सकते हैं, ये स्कैम से हम बच सकते हैं। सोशल नेटवर्किंग, सोशल नेटवर्किंग जैसे फेसबुक हो गया, इंस्टाग्राम हो गया, ये सारी चीज़ें सोशल नेटवर्किंग है। यूट्यूब हो गया, ये भी सोशल नेटवर्किंग है। तो ये सब में आईटी के एप्लीकेशन है। बिजनेस में, अब बिजनेस में क्या एप्लीकेशन है बिजनेस में वो समझते हैं। पहले क्या होता था, बिल काटना हो, बिल देना हो, ये सारे ऑफलाइन होते थे। सामान बेचना हो तो दुकान पे आओ, सामान पसंद करो, खरीदो। अब क्या हो गया है, फ्लिपकार्ट, अमेज़ोन, ऑनलाइन चीज़ें खरीद सकते हैं। तो ये सारे बिजनेसेस में भी आईटी का यूज़ हो रहा है। तो ये सारे एप्लीकेशंस हैं जो आईटी का अभी के समय में चल रहा है। अगर किसी को ये चीज़ें नहीं आती है, अच्छे से जानकारी नहीं आती है, तो वो दुनिया से पीछे रह जाएंगे, है कि नहीं। अब अगला टॉपिक है computer को लाइफ में लाना। तो चलिए अब हम जानेंगे जो computer को कैसे स्टार्ट करेंगे, कहाँ से कहाँ कौन सा वायर कनेक्ट करेंगे। अब आपके जीवन में computer आ जाएगा। अगर आपके पास कोई computer है तो आप इस चीज़ों को समझ भी पाएंगे। अगर कभी बिगड़ जाता है computer, चल नहीं पाता है, तो आपको ऐसा नहीं है आपके भैया को बुलाना पड़े या मैकेनिक को बुलाना पड़े ठीक करने के लिए। आप भी छोटी-छोटी चीज़ों को आप खुद से कर सकते हैं। तो चलिए, ये, ये है अपना सीपीयू, राइट। इसको बोलते हैं मॉनिटर। मॉनिटर एक output device है, computer हमें दिखाता है मॉनिटर पे जो भी वो हमें दिखाना चाहता है, ठीक। ये है हमारा कीबोर्ड, कीबोर्ड, और ये है माउस, राइट। अब यही तीन चीज़ हमें ज़रूरत होता है computer को चलाने के लिए। एक कभी-कभी आप देखते होंगे ऐसा करके डिवाइस होता होगा, यहाँ पे लाइट लगी रहती हो, तो यूपीएस बोलते हैं।
ये कुछ नहीं है, ये बैटरी बैकअप है। अगर आपके यहाँ लाइन कट जाता है इसमें, क्योंकि लैपटॉप में तो बैटरी लगा रहता है लेकिन इस वाले में बैटरी नहीं लगा रहता है, तो ये एक बैटरी बैकअप इन्वर्टर के तरह काम करता है। तो ये computer का कंपोनेंट नहीं है, ये ना भी रहेगा तब भी computer आपका चलेगा, डायरेक्ट लाइन पे चलेगा। तो इसको मैंने इसलिए इंक्लूड नहीं किया, ठीक। अब आगे हम बात करते हैं, ये एक वीजीए कार्ड होता है, वीजीए कार्ड होता है ये वाला जो है तार। अब बताएंगे इसको कैसे कैसे यूज़ करते हैं। इसमें दो जंक्शन होते हैं, इसको बोलते हैं मेल पॉइंट और इसको बोलते हैं फीमेल पॉइंट। इसका नाम है मेल पॉइंट और फीमेल पॉइंट। अब हम जानेंगे इसे कैसे कनेक्ट करते हैं। ये एक पावर केबल है। ये पावर केबल क्या काम करता है, ये वाला सेक्शन जुड़ेगा सीपीयू से और ये वाला जाएगा आपके सर्किट बोर्ड में, जो आपका बोर्ड रहता है ना सर्किट बोर्ड, उसमें जाएगा। तो चलिए अब जानते हैं, एक ये पार्ट हो गया हमारा, एक ये हो गया, एक ये हो गया और एक माउस हो गया। अब इस सब चीज़ों को कनेक्ट कैसे करेंगे वो जानते हैं, ध्यान से देखिएगा। अब एक चीज़ आप यहाँ पे देख रहे हैं, ये वाला जो सेक्शन है, ये सॉकेट आपको दिख रहा होगा, तो ये इसमें कनेक्ट होता है यहाँ पे, ठीक। और ये वाला जाएगा अपना बोर्ड में कनेक्ट हो जाएगा, जो बोर्ड रहता है आपका उसमें। अब आगे बात करते हैं, इसको देखते हैं। ये जो आपका है क्या, कौन सा है, मेल पॉइंट, और ये क्या है, फीमेल पॉइंट। तो इसमें आपका मेल पॉइंट कनेक्ट होगा और इसमें आपका फीमेल पॉइंट कनेक्ट। अब इसमें क्या कैसे पता चलेगा कौन सा मेल है कौन सा फीमेल है। अभी आप देखो ये बाहर के तरफ उभड़ा हुआ है, ध्यान से देखो, और ये अंदर के तरफ धंसा हुआ है, ठीक। और यहाँ पे देखो ये बाहर के तरफ उभरा हुआ है और ये सॉरी ये अंदर के तरफ धंसा हुआ है और ये बाहर के तरफ उभरा हुआ है। तो दोनों फेस को मिला के इसको कनेक्ट कर देना है। अब इसका काम क्या होता है, इसको बोलते हैं, अभी मैंने बताया VGA cable, video graphics array, A double R A Y, array बोलते हैं। मतलब computer जो भी दिखाना चाहता है हमें इस मॉनिटर के जरिए दिखाएगा, ठीक। तो एक तार तो हम तो ये वायर इसमें कनेक्ट करेंगे computer से मॉनिटर में। अब यहाँ वाले को मैं कनेक्ट कर दूंगा बोर्ड में। अब देखिए एक यहाँ पे और है, ऐसा एक पावर केबल और आएगा जो इसमें कनेक्ट होके फिर ये जाएगा बोर्ड में। तो बोर्ड में कितने केबल कनेक्ट होंगे इलेक्ट्रिक बोर्ड में? दो, दो केबल जाएंगे ऐसे वाले, एक इससे जाएगा और एक इससे जाएगा, और दूसरा एक वायर जाएगा किससे, यहाँ पे कनेक्ट होगा इससे और इससे, ठीक। अब इसे कहाँ कनेक्ट करेंगे, कीबोर्ड और माउस को कहाँ कनेक्ट करेंगे। देखिए यहाँ पे एक यूएसबी पोर्ट है, ये देखो ध्यान से। अब यूएसबी पोर्ट में यूएसबी, यूएसबी को बोलते हैं यूनिवर्सल सीरियल बस का फुल फॉर्म होता है, आगे हम लिख के भी बताएंगे। अब इस वाले पोर्ट को यहाँ लाके कनेक्ट कर देंगे, यहाँ भी कर सकते हैं, यहाँ बहुत सारे यूएसबी पोर्ट रहते हैं। अब एक बार इस वाले पोर्ट को यहाँ आके कनेक्ट कर दें तो आपका computer स्टार्ट हो जाएगा, मतलब computer कनेक्टेड हो जाएगा पूरी तरह से। अब जब पूरा तरह से computer कनेक्टेड हो जाए तो आपका जो यहाँ पे इलेक्ट्रिक स्विच रहता है उसको ऑन कर दो और उसके बाद इस वाले बटन को प्रेस करो। कभी-कभी ये बटन हो सकता है यहाँ पे भी हो, कभी-कभी यहाँ पे भी हो, इसको पावर बटन बोलते हैं। तो इसे जैसे ही आप इसे क्लिक करोगे, साथ में एक मॉनिटर में भी बटन रहेगा, उसको क्लिक कर दोगे तो आपका computer स्टार्ट हो जाएगा। तो उम्मीद है इस वाले वीडियो से आप computer को कनेक्ट करना अच्छी तरीके से सीख गए होंगे और आपको दिक्कत नहीं आएगी। अब कुछ चीज़ें हैं, जैसे ये क्या है, तो ये स्पीकर्स को कनेक्ट करने के लिए रहता है। अगर आप स्पीकर लगाना चाहते हैं तो इसमें कनेक्ट कर दो। कुछ और केबल रहते हैं जिसका बात मैं आगे करूंगा। जैसे इसको अब डिटेल में समझते हैं इस चीज़ों को। मैं कनेक्ट कर देता हूं जल्दी से। ये वाला ऊपर चला गया, ये वाला ऊपर चला गया, ठीक ठीक। यहाँ से यहाँ पे कनेक्ट कर देना है, ठीक। अब ये वाला कीबोर्ड को मैंने इसमें कनेक्ट कर दिया। ये वाला ये केबल देखो ऐसा दिख रहा है ना अच्छे से, तो वीजीए केबल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? वीजीए, ठीक। अब माउस को कनेक्ट करना है, ये पावर केबल है, पावर केबल ये वाला जो यहाँ पे कनेक्ट होगा और यहाँ पे भी दोनों सेम ही रहता है। माउस ये लेंगे और इसको कनेक्ट कर देंगे यहाँ पे, आपका computer पूरी तरीके से कनेक्ट हो गया है। अब इसको पावर ऑन करेंगे और चलाएंगे, एंजॉय करेंगे। अब एक चीज़ computer के अलावा आप लैपटॉप का समझते हैं सिस्टम। लैपटॉप में क्या है, तो लैपटॉप में आपको कुछ भी कनेक्ट करने की ज़रूरत नहीं होती है, बस यहाँ पे आपका पावर बटन होता है, उसको क्लिक करोगे computer आपका ऑन हो जाएगा। लेकिन इसमें कुछ पोर्ट्स होते हैं, ये देखो ऐसे ऐसे पोर्ट, इसको पोर्ट्स बोलते हैं, पोर्ट्स। ये अलग-अलग टाइप के पोर्ट्स होते हैं। अभी के फ़िलहाल न्यू वाले लैपटॉप्स में ये कम होते हैं, ज़्यादा पोर्ट नहीं होता, लेकिन पहले के समय में बहुत सारे पोर्ट्स होते थे। तो अब हम बारी-बारी से समझते हैं ये पोर्ट होता क्या है, इसका यूज़ क्या है। तो ये लैन पोर्ट है, ठीक। इसमें क्या करते हैं, हमने जो अभी पढ़ा है इंटरनेट कनेक्ट करने के लिए लैन पोर्ट, वो हम इसमें कनेक्ट कर सकते हैं। तो इंटरनेट कनेक्ट, इंटरनेट चलाने के लिए दो तरीका है, एक वाईफाई है और एक वायर करके आता है, इसमें कनेक्ट हो जाएगा, तो इसको लैन पोर्ट करते हैं। ये लैन पोर्ट ऐसा रहता है, स्क्वायर शेप में रहेगा। अब ये वीजीए केबल इसमें भी दिया गया है लैपटॉप में, अब के लैपटॉप में नहीं रहता लेकिन पहले के लैपटॉप में रहता था। इससे भी अब इसको क्यों दिया गया है, इसमें लैपटॉप में तो ऑलरेडी एक मॉनिटर है ही, तो इसमें वीजीए केबल क्यों दिया गया है? इसमें इसलिए दिया रहता है, अगर हम कोई और बड़ा डिस्प्ले, जैसे लैपटॉप का डिस्प्ले छोटा होता है, कोई चाहे हम बहुत बड़ा टीवी पे इसको देखें और दिखाएं चीज़ों किसी को, तो इससे इसमें हम कनेक्ट कर देते हैं, ठीक। अब एच डी एम आई केबल क्या होता है, इसका यूज़ भी हम क्या करते हैं, दो तरीके से इसका यूज़ करते हैं। एक करते हैं प्रोजेक्टर में, जो प्रोजेक्टर मैंने अभी Output device में दिखाया था, प्रोजेक्टर, प्रोजेक्टर में कनेक्ट करते हैं। दूसरा हम यूज़ करते हैं टीवी या डिस्प्ले में कनेक्ट करते हैं। किसी भी टीवी को कनेक्ट करने के लिए एच डी एम आई केबल की ज़रूरत होती है, या प्रोजेक्टर के कनेक्ट करने में एच डी एम आई केबल की ज़रूरत होती है। अब यू एस बी पोर्ट मैंने बता ही दिया, यू एस बी में माउस कनेक्ट करो, कीबोर्ड कनेक्ट करो, या आप कुछ भी कनेक्ट करो जो यू एस बी टाइप का है कनेक्ट कर सकते हैं। ये मेमोरी कार्ड रीडर मैंने बता दिया, जैसे पीछे मैंने जो बताया था मेमोरी कार्ड, ऐसा मेमोरी कार्ड जो दिखता था वो यहाँ पे लगता था पहले के समय में, अभी नहीं रहता। ये माइक का है, माइक का दो ऑक्स रहता है इसमें, एक रहता है हेडफोन के लिए जो स्पीकर सुनने के लिए, और एक बोलने के लिए रहता है। तो पहले दो रहते थे, अब एक ही रहता है। तो आई होप ये सारी चीज़ें आप समझ गए होंगे। अब इसके फुल फॉर्म्स जान लेते हैं। लैन का क्या है, वीजीए का क्या है, एच डी एम आई का क्या है, यू एस बी का क्या है। लैन को बोलते हैं लोकल एरिया नेटवर्क, मतलब तार के जरिए आता है। जैसे आपने वाईफाई लगवाया अपने घर पे तो एक तार आता है ना, वैसे ही पहले, अब तो वाईफाई के साथ आपको ब्रॉडबैंड दे देता है जिसमें ऐसे एंटीना लगे रहते हैं, हॉटस्पॉट कनेक्ट करो। लेकिन पहले क्या होता था, डायरेक्ट जाके एक केबल कनेक्ट होता था आपके सिस्टम, तो उसी को बोलते थे लैन, यहाँ पे कनेक्ट होगा। दूसरा है वीडियो ग्राफिक्स एरे, जो यहाँ पे कनेक्ट होता है, और मॉनिटर में भी मैंने बता दिया है। एच डी एम आई का फुल फॉर्म होता है हाई डेफिनेशन मल्टीमीडिया इंटरफेस। फिर U S B, universal serial bus, aux auxiliary port, इसको बोलते हैं ऑक्स बोलते हैं, ठीक है। आई होप आपको ये सारी चीज़ें पोर्ट को समझ आ गया होगा, जो पोर्ट होते क्या हैं, क्या यूज है और कैसे दिखते हैं। तो इसी के साथ ये वीडियो का एंड होता है। Thank you so much watching for the.